चलेंगे दिली से संजे हमारे साथ हैं संजे नमस्कार पूछी क्या जाना है आपको मेरे पास बैंक ओफ इंडिया के 600 शेर हैं एक दर इंट ऑफ 78 तर इसका फीचर कैसा रहेगा कब तक होल करना चीए या निकल जाना चीए ठीक है 78 रुपे के भाव पर 68 शेर हैं बैंक ओफ इंडिया की हमने देखा था शेर उपर ये टेजी से गया था लेकिन पिछले दो महिने में 24 परशंट के आसपास तक की गरावट आई है बैंक ओफ इंडिया के शेर में और मॉर्गन स्टैनली का मानना है कि अब ये रिस्क र रुपे नीचे है निवेशित रहें अभी बिना किसी टेंशन के? अब्धन स्टैनली के बाउट अब्धन स्टैनली के पूझल आई है तो मेरा मनने है कि बैंक्स की आर्णिंग कहीं ज़ादा बढ़ती है क्योंकि जो डिपोजिट का जो ग्रोथ है, डिपॉजिट का जो इंट्रेस्स पेमेंट है वो इतना नहीं बढ़ता जितना लेंडिं rate बढ़ जाते हैं तो 2023 मेरा मनन है interest rate rising का और interest rate upward cycle का ही साल तो banks को इसका बिलकुल benefit मिलने वाल है तो मेरी सला रहेगी कि stock में बने रहें और 65 रुपे बिलकुल एक अच्छा label रहेगा stock को और average करने के लिए और नए निवेशकों को भी यदि को इसी quality banking stock में निवेश करना है तो पैसेट रुपे पे बिलकुल bank of India के stock में अज़र रखने ही चाहिए तो काफी अच्छा बैंक है balance sheet मजबूत है जैसा कि Morgan Stanley की report भी कह रही थी आपको अगर नए निवेश करना है तो भी आप पैसेट के लेविल पर कर सकते हैं अब आगे पढ़ेंगे और Kolkata से हमारे साथ अगली दर्शक जुड़ी है तमना नमस्कार तमना जी आपका सवाल क्या है हाँ जी नमस्कार जी अच्छी जी 75 coaching shipyard के शेज़ है 601 के भाव में 601 पे लिया है आपने 601 थोड़ा उपरी सतरों पर ले लिया जी चलिए आपको रायत लवा देते हैं नुकसान काफी जादा हो रहा है करीब करीब 40,000 का नुकसान स्टॉक में इंको हो रहा है आपसे सवाल होगा coaching shipyard गिरावट पर इन्होंने entry लेने की कोशिश की क्योंकि हमने तो स्टॉक को 600 के उपर भी जाते हुए देखा है लेकिन स्टॉक रिकवर नहीं हो पा रहा है उसके बाद से और इनको तो काफी जादा नुकसान हो चुका है क्या करना चाहिए बने रहें इस स्टॉक में और अगर निकलना है तो फिर कोई और भी स्टॉक इनको सजेस्ट करी क्योंकि नुकसान काफी जादा हो रहा है तो पुझा अगर हम overall formation की बात करते हैं तो इस counter में हमने बहुत अच्छी रुजान तो देखी थी पर ये रुजान के बाद ये counter में correction भी बहुत ही शाप आ गया और in fact अभी आप देखिए तो ये counter ने previous जो अपने breakout लेवल बताए थे वो था करें 435-440 zone और मैं ये levels की बात कर रहा हूँ जो जन 2020 का high था और उसके बाद जून 2020 उन में फिर से high किया था as of now counter उसी के नजदीक पहुच रहा है as of now कोई bottom formation की science तो किसी भी चार्ट पे नहीं दिख रही है but because इन्होंने already बहुत ही लंबे समय से hold किया है मैं यहाँ पे और थोड़े समय hold करने की सला दूँगा I think ये 435-440 का जो mark है वो ये बहुत ही strong support की तरह काम करेगा अगर counter यहाँ से consolidate हो जाता है और by any chance if it crosses 475 on the higher side तो शायद इनको मैं एक request करूँगा कि revisit करिया और थोड़ा सा average out भी करिया but for time being इस counter में बने रहे है I think 440 का एक अच्छा सा support है उसी को ध्यान में रखते हुए बने रहने की सला है ठीक है 440 रुपे के stop loss के साथ कोचिंश ये प्याड में कुनाल की बने रहने की सला है